हेलो स्टूडेंट्स, देखिए आज के इस वीडियो में मैं आपको इंटीग्रल से रिलेटेड टू फॉर्म्स बताने वाला हूँ, जो कि बोर्ड के एग्ज़ाम में इनसे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और ये दोनों जो फॉर्म हैं वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं। तो आइए देखते हैं इन दोनों फॉर्म्स के बारे में। तो इंटीग्रल्स ऑफ द फॉर्म, जैसा का ये एक पहला फॉर्म दे रखा है और ये आपका दूसरा फॉर्म दे रखा है। Sine of integral e to the power a x into sine b x d x, sine of integral e to the power a x into cos b x d x. दोनों में एक्सपोनेंशियल फंक्शन दोनों में सेम है और इसमें एक्सपोनेंशियल फंक्शन के साथ साइन बी एक्स है और इसमें कॉस बी एक्स है, बस ये डिफरेंस है। लेकिन दोनों का सॉल्व करने का जो सिस्टम है वो बिल्कुल सेम है। साइन बी एक्स और कॉस बी एक्स ये दोनों अलग अलग हैं, इससे कोई लेना देना नहीं है, दोनों का सिस्टम सॉल्व करने का सेम है। तो आइए इसी से रिलेटेड मैंने एक ये क्वेश्चन लिया है यहाँ पर, इस क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए ये आपका क्वेश्चन फर्स्ट का solution, sine of integral e to the power two x into sine three x and d x. ठीक है, हम इस टाइप के जब ये फॉर्म रहता है तो इसको हम इंटीग्रल को आई मान के ले चलते हैं, इसको हम आई मान लेते हैं, ठीक है ना। लेट, इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ आगे, इसको यहाँ जगह नहीं है, इसको ऐसे लिखे देते हैं अलग से। Let I is equal e two x into sine three x and d x, ये मान के चलते हैं इसको, ठीक है ना। इंटीग्रल को आई से डिनोट करते हैं। अच्छा, अब इसमें फर्स्ट फंक्शन और सेकंड फंक्शन जो आईलेट रूल है, आईलेट रूल जो है वो आपका किधर से, लेफ्ट हैंड साइड से चलता है। तो ये first function left hand side से अगर हम उसको देखते हैं तो ये फर्स्ट, ये आपका सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ और ये फिफ्थ, ये सिस्टम रहता है। तो हम लेफ्ट हैंड साइड से, इसमें आईलेट सिस्टम यही है ना कि लेफ्ट हैंड साइड से जो फंक्शन, यहाँ जो फंक्शन दोनों जो दे रखे हैं उनमें से लेफ्ट हैंड साइड से हम देखने पर देखें कि जो सबसे पहले जो आ रहा है वो पहला होगा और उसके बाद जो बचा हुआ है वो दूसरा होगा, ये सिस्टम है, ठीक है ना। तो इसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो यहाँ पर ये आपका ट्रिग्नोमेट्री वाला जो है आपका, ये आपका अगर आप देखें यहाँ पर तो इधर से देखें तो ये ट्रिग्नोमेट्री वाला ये पहले आ रहा है, तो ये आपका ये फर्स्ट होना चाहिए और ये आपका सेकंड होना चाहिए। उसके बाद एक्सपोनेंशियल आ रहा है, भाई पहले ट्रिग्नोमेट्री वाला फंक्शन आ रहा है, उसके बाद एक्सपोनेंशियल आ रहा है, तो ये फर्स्ट होना चाहिए और ये सेकंड होना चाहिए, ठीक है। लेकिन यहाँ हम किसी को भी फर्स्ट और किसी को भी सेकंड मान सकते हैं, इस आईलेट रूल की आवश्यकता नहीं है। वो क्यों नहीं है, क्यों क्यों उसका रीजन क्या है कि यहाँ हम दोनों जो फंक्शन इस टाइप के हैं कि दोनों का हम इंटीग्रेशन जानते हैं और दोनों का ही हम डिफरेंशिएशन जानते हैं। जब हम दोनों का डिफरेंशिएशन, दोनों का इंटीग्रेशन जानते हों तो हम किसी को भी फर्स्ट और किसी को भी सेकंड मान सकते हैं, ठीक है ना। तो हम यहाँ इस रूल के अकॉर्डिंग न मान के हम इसको इसका रिवर्स भी मान सकते हैं, उससे भी क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है ना। तो देखो हम इसको, इसको हमने फर्स्ट मान लिया और इसे हमने सेकंड मान लिया, तब भी इस क्वेश्चन को हम कर सकते हैं। या इसे सेकंड मान लो, इसे फर्स्ट मान लो, तब भी क्वेश्चन हो सकता है, क्योंकि दोनों फंक्शंस का हम इंटीग्रेशन एंड डिफरेंशिएशन जानते हैं, ठीक है ना। चलिए अब आप इसको क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए तो ये फर्स्ट फंक्शन हम आए, आपका जो इंटीग्रेशन बाय पार्ट से होगा ये क्वेश्चन, इंटीग्रेशन बाय पार्ट का formula u into v d x, ये फर्स्ट फंक्शन है और मान लो सेकंड है, तो क्या u same रहता है, इंटू we का we का integration minus sine of integral, और पहला जो फंक्शन है उसका u जो है उसका डिफरेंशिएशन इंटू फिर जो है सेकंड का इंटीग्रेशन और इस टोटल का फिर से इंटीग्रेशन, ये फार्मूला है, ठीक है ना। इस फार्मूले को यहाँ हम अप्लाई करते हैं और आई मान के इस टाइप क्वेश्चंस I मान के चलते हैं, ठीक है ना। तो देखें ज़रा, तो ये हो जाएगा आगे फर्स्ट फंक्शन तो e to the power two x same into sine three x and d x, इसका इंटीग्रेशन फर्स्ट फंक्शन सेम, इसका इंटीग्रेशन माइनस फिर पहले का डिफ्रेंशिएशन इंटू फिर integration sine three x d x और इस टोटल का फिर से डी एक्स, ये हो गया। तो देखिए ज़रा e two x into sine three x d x, sine three x d x, इसका क्या हो रहा है यहाँ पर, इंटीग्रेशन हो रहा है। इंटीग्रेशन जब होता है तो ये माइनस, साइन का माइनस होता है तो साइन थ्री एक्स का क्या हो जाएगा आपका कॉस थ्री एक्स, और थ्री अपॉन में आएगा, ठीक है ना। ये थ्री जो है वो अपॉन में जाता है, ये हमने बताया था पहले, जो एक्स के साथ जो मल्टीप्लिकेशन में वो अपॉन में रख दो डायरेक्ट, ठीक।
साइन है तो माइनस लगेगा, साइन थ्री एक्स का cos three x minus cos three x और थ्री अपॉन में, ठीक है, माइनस, फिर इसका डिफ्रेंशिएशन तो ई टू एक्स और टू एक्स का चेन रूल से टू बाहर आएगा, और फिर ये माइनस यहाँ से फिर निकलेगा, तो ये मैंने, चलो मैं डायरेक्ट प्लस किए देता हूँ इसको, ठीक है ना, इस एक माइनस यहाँ से आएगा, प्लस कर दिया, और ये कॉस और थ्री एक्स और अपॉन में ये थ्री एंड ये डी एक्स, क्लियर। आगे माइनस वन अपॉन में थ्री और ई टू एक्स और कॉस और ये थ्री एक्स, ऐसा भी लिखा जा सकता है इसको। और देखिए यहाँ ये टू है और ये थ्री है, तो इसको आप बाहर निकाल लें, टू अपॉन में थ्री कांस्टेंट है, बाहर निकाल लें, और ये आपका ई टू एक्स और cos three x and d x ये लिखा जा सकता है, ठीक। अब क्या हुआ भाई, यहाँ e two x sine three x d x, यहाँ ई टू एक्स और cos three x d x, मतलब साइन का कॉस में चेंज हो गया, लेकिन फंक्शन रिमूव नहीं हुआ, फंक्शन फिर से ये दोनों ही हो गए, मतलब दोनों फंक्शन जो है ना वो एक में कन्वर्ट होने चाहिए ना, लेकिन यहाँ फिर से एक्सपोनेंशियल फिर से ट्रिग्नोमेट्री वाला निकल के आ गया, ठीक है ना। तो हम इसको इसीलिए तो आई मान के चलते हैं। अब देखो हम इसमें फिर से इसी फॉर्मूले को फिर से अप्लाई करेंगे, ये फॉर्मूला इसमें फिर से अप्लाई किया जाएगा और ये आपका यहाँ पर ये फर्स्ट फंक्शन और ये सेकंड फंक्शन फिर से माना जाएगा इसी फॉर्मूले को। भाई यहाँ एक्सपोनेंशियल के साथ या ट्रिग्नोमेट्रिक वाला फंक्शन था, या एक्सपोनेंशियल के साथ मतलब साइन, या एक्सपोनेंशियल के साथ साइन था, या एक्सपोनेंशियल के साथ कॉस हो गया, इतना चेंज हुआ। तो आप इसको फिर से इसी फॉर्मूले को फिर से लगाएंगे तो फिर यहाँ कॉस का फिर से साइन हो जाएगा, और साइन होने पर फिर से यही फंक्शन, यही पूरा जो इंटीग्रल है ये निकल के आ जाएगा, और उसकी जगह पर फिर हम आई रख देंगे। ये सिस्टम रहता है इसमें, ठीक है ना। तो देखिए ज़रा, तो ये क्या हो जाएगा आपका, यहाँ तक तो क्लियर हो रहा होगा ये, और इसको मैं फिर आगे यहाँ लिख देता हूँ माइनस, देखिए माइनस का वन बाई थ्री और ये आपका ई टू एक्स और कॉस थ्री एक्स, ये तो चल ही रहा था, ठीक है ना, ये तो चल ही रहा है आपका। और फिर उसके बाद ये टू अपॉन में थ्री ये बाहर है, और इसमें फिर से इस फंक्शन को, तो ये आपका ई टू एक्स सेम, और यहाँ cos three x and d x, इसका इंटीग्रेशन माइनस फिर साइन ऑफ इंटीग्रल और पहले का डिफ्रेंशिएशन ई टू एक्स और फिर इंटू फिर आपका cos three x and d x और इस टोटल का फिर से ये डी एक्स और ये ब्रैकेट पूरा ये क्लोज, ये है गया, ये हो गया यहाँ तक, ठीक है ना। ये थ्री है यहाँ, इस थ्री को ऐसा बना लीजिए ढंग से, ठीक है ना। यहाँ तक क्लियर हो गया। नेक्स्ट आगे माइनस वन बाई थ्री और ये ई टू एक्स और कॉस और थ्री एक्स ये तो चल ही रहा है, प्लस ये टू अपॉन में थ्री ई टू एक्स, यहाँ कॉस थ्री एक्स का इंटीग्रेशन साइन थ्री एक्स हो जाता है, साइन और थ्री एक्स और प्लस का होता है, ठीक है ना, और अपॉन में फिर से थ्री आएगा वो यहाँ ये आ गया, ठीक है ना, अपॉन में फिर से ये थ्री आ गया और माइनस इसका ई टू एक्स और ये टू आएगा यहाँ पर और इंटू ये साइन और ये थ्री एक्स और यहाँ फिर से अपॉन में थ्री आएगा और ये डी एक्स और ये ब्रैकेट फिर से क्लोज। यहाँ तक क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। तो अब आप देखें कि इसीलिए हम इसको आई मान के चलते हैं और इस, इस टाइप का जो फॉर्म है, सिंपल तरीका ये है कि इस टाइप का जब फॉर्म हो तो उसको आई मान के चलेंगे और इस टाइप के फॉर्म में ये फॉर्मूला डबल इसका एप्लीकेशन होता है, दो बार इसका यूज होता है इस फॉर्मूले का। एक बार साइन का कॉस कर देगा, फिर कॉस का फिर साइन हो जाएगा। कहने का मतलब है ये ओरिजिनल इंटीग्रल यहाँ फिर से फाइंड हो जाएगा और उसकी जगह पर हम आई रख देंगे, क्योंकि साइन का कॉस, कॉस का साइन, साइन का कॉस, कॉस का साइन, ये तो चलता ही रहेगा सिलसिला, ठीक है ना। तो इसीलिए हम इसको आई मान के चलते हैं और ओरिजिनल इंटीग्रल यहाँ निकल के आ जाता है, इसकी जगह पर आई रख देंगे और फिर उसके बाद सॉल्व हो जाएगा क्वेश्चन। तो देखिए जरा आगे स्टेप में माइनस ये इक्वल चल रहा है, इक्वल लगा दो यहाँ पर, I is equal चल रहा है ना, तो यहाँ इसको इक्वल शो कर दो तो और ज़्यादा बेटर रहेगा। इक्वल में चल रहा है सारा, इक्वल ही लगा दीजिए, इक्वल साइन, ठीक है ना। माइनस का वन बाई थ्री और ई ये टू एक्स, ठीक है ना, और ये कॉस और थ्री एक्स ये आ गया। अब देखिए यहाँ, आ, इसका आप अभी बाहर ही रहने दो इसको, ये ऐसा करिए टू अपॉन में थ्री बाहर ही रहने दो इसको अभी, ब्रैकेट और आपका ये e two x sine three x upon में थ्री चल ही रहा है, और ये थ्री बाहर निकाल लो तो ये माइनस का ये साइन ऑफ इंटीग्रल और ये आपका ये टू अपॉन में थ्री, टू और अपॉन में थ्री और साइन ऑफ इंटीग्रल और ई टू एक्स और साइन थ्री एक्स और ये डी एक्स, ठीक है, ये आपका हो गया यहाँ तक क्लियर। अच्छा, अब आप देखें कि ये जो फंक्शन है ये मैंने कॉमन क्यों लिया है, ये आपका ये कांस्टेंट को बाहर निकाला ना, टू और थ्री को ही बाहर निकाल दिया। अब आप देखेंगे ये जो पोर्शन है इतना, ये किसके इक्वल हो गया भाई, यही निकल के आ गया ना original integral e two x sine three x d x, sine of integral e two x sine three x d x, sine of integral e two x sine three x d x, ये आ गया कि नहीं। और इसको हमने क्या माना था, आई माना था, तो इसकी जगह पर मैं आई रख दूंगा यहाँ पर। तो आगे यहाँ तक देख लें आप इसको। हम्म, चलिए अब मैं यहाँ से इसको मिटाई देता हूँ। अब आप देखें इसको, नेक्स्ट स्टेप जो है क्या हो जाएगा, ये इसको देखो यहाँ से देखिए, ये आई चल रहा था, टोटल आई चल रहा है, ये I equal चल रहा है, I is equal, तो I is equal, देखो मैं यहाँ से फिर से I is equal minus का वन अपॉन में थ्री और ई टू एक्स और कॉस और ये थ्री एक्स और प्लस, अब देखो ये टू बाई थ्री का इस ब्रैकेट को, बड़े ब्रैकेट को ओपन करिए तो इसको मल्टीप्लाई कर दो, तो ये क्या हो जाएगा आपका टू अपॉन में नाइन, ठीक है ना, टू अपॉन में नाइन हो जाएगा और आपका ई टू एक्स और साइन थ्री एक्स ये हो जाएगा। और यहाँ टू अपॉन में थ्री का ही अब इसमें ही मल्टीप्लाई होगा, तो ये हो जाएगा माइनस का फोर अपॉन में नाइन, और इसकी जगह पर देखो ये टू अपॉन में थ्री का इसमें मल्टीप्लाई कर फोर अपॉन में नाइन हो गया और इसकी जगह पर हमने आई रख दिया और ये आपका आई आ गया। ठीक, आई मान के चले थे ना, यही ओरिजिनल यहाँ फिर से आ गया, तो इसकी जगह पर आई रख दिया और ये मल्टीप्लाई कर दिया टू अपॉन में थ्री का इसमें भी और इसमें मल्टीप्लाई कर दिया। अब आप देखिए ये आई लेके चल रहे थे और यहाँ भी हमने आई रख दिया, ठीक है ना, आई लेके तो चले थे हम, इसको लेट किया था आई हमने, तो ये भी आई में कन्वर्ट हो गया। अब इस टर्म को आप इधर लाइए तो ये क्या हो जाएगा आई और प्लस हो जाएगा फोर अपॉन में nine I is equal minus one upon में थ्री और ई टू एक्स और कॉस और three x plus two upon में नाइन और ई टू एक्स और साइन और ये थ्री एक्स, ये हो गया। अब आप इसको यहाँ ऐड कर लीजिए, तो ये ऐड करने पर ये क्या बन जाएगा आपका, ये नाइन एलसीएम आ जाएगा यहाँ पर, तो ये नाइन आई और प्लस फोर आई ये बन गया। और ये आपका आगे स्टेप माइनस का वन अपॉन में थ्री और ई टू एक्स और कॉस थ्री एक्स और प्लस टू अपॉन में नाइन और ई टू एक्स और साइन थ्री एक्स, ये हो जाएगा। ठीक है, ये कितना हो गया थर्टीन, थर्टीन अपॉन में नाइन, ठीक है ना, थर्टीन हो जाएगा ना, नाइन आई और फोर आई, थर्टीन आई हो गया, ठीक है ना। और आपका अपॉन में तो ये आई हो गया यहाँ पर, और is equal minus one upon में थ्री और e two x cos three x plus two upon में नाइन और ई टू एक्स और साइन और ये थ्री एक्स, ये हो गया। ठीक, क्लियर हो गया ये भाई। इनको हम ऐड कर देंगे, यहाँ एलसीएम ले लिया था और नाइन और फोर थर्टीन और ये अपॉन में नाइन। अब आप क्या करेंगे यहाँ पर थर्टीन अपॉन में नाइन है ना, तो नाइन अपॉन में थर्टीन का इसमें मल्टीप्लाई कर दो तो आई की वैल्यू फाइंड हो जाएगी, ये यहाँ कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये आपका आई, हम ये डायरेक्ट हम I is equal ये क्या लिख सकते हैं हम इसको, तो आपका ये माइन ये आपका यहाँ हो जाएगा आपका नाइन अपॉन में thirteen into minus one upon में थ्री, इसके साथ ई टू एक्स कॉस और थ्री एक्स, ठीक है। और नाइन अपॉन में थर्टीन का ही यहाँ मल्टीप्लाई होगा, प्लस नाइन अपॉन में थर्टीन इंटू टू अपॉन में नाइन और ई टू एक्स और साइन और थ्री एक्स, ठीक। तो इस थ्री से ये कैंसिल हो जाएगा नाइन थ्री बार, और यहाँ नाइन से ये नाइन कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। और अब जो फाइनल जो आंसर है वो मैं यहाँ लिखे देता हूँ इसका, यहाँ लिखे देते हैं इसको। तो अब क्या निकल के आया ये आपका आई, समझ में आ गया। थर्टीन अपॉन में नाइन है तो नाइन अपॉन थर्टीन का मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ नाइन अपॉन में थर्टीन, नाइन से नाइन, तो ये पूरा I is equal ये निकल के आ गया। तो ये आपका फाइनल आंसर आपका I is equal, ये बचा आपका माइनस का थ्री अपॉन में थर्टीन और e to the power two x cos three x और प्लस में ये बचा आपका टू अपॉन में थर्टीन और ई टू एक्स और साइन और three x. This is final answer.
This is final answer, ठीक है ना। यहाँ थ्री बचा, थ्री से कैंसिल होगा, थ्री अपॉन में थर्टीन माइनस का, माइनस का साइन लगेगा, देख लेना और चेक कर लेना कहीं माइनस प्लस माइनस का मिस्टेक ना हो जाए। ये आपका e two x cos three x हो गया और प्लस का यहाँ नाइन से नाइन कैंसिल हो गया था, टू अपॉन में थर्टीन और ई टू एक्स और उसके बाद में साइन थ्री एक्स, ठीक है ना। और फिर उसके बाद कांस्टेंट अटैच करना चाहो तो कांस्टेंट ही अटैच कर सकते हो आप, कांस्टेंट लास्ट में प्लस सी, ठीक है ना, आप प्लस सी तो लास्ट में आप अटैच कर ही सकते हैं, ठीक है। तो इस टाइप से ये क्वेश्चन करना है, समझ में आ गया होगा। तो ये वेरी वेल। अच्छा, ये जो फॉर्म है वही बिल्कुल जो अभी यहाँ हमने आई मान के इसको किया है, सेम यही इस फॉर्म में करना है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन होगा, इसमें इसको भी आई मान के करना है, इसको भी आई मान के करना है, ठीक है ना। और ये फॉर्मूला उसमें दो बार अप्लाई होगा। इस टाइप के जो फॉर्म होंगे ये फॉर्मूला आपका टू टाइम्स इसमें इस्तेमाल करना है, तभी क्वेश्चन होगा, क्योंकि साइन का कॉस हो जाता है, एक बार फिर से कॉस का साइन हो जाता है, तो ओरिजिनल जो आई माना था वो निकल के आ जाता है फंक्शन, ठीक है ना। अगर और अगर ये आई मान के नहीं करेंगे तो इसको साइन का कॉस, कॉस का साइन, ये तो चलता ही रहेगा और दोनों के दोनों फंक्शन बरकरार रहेंगे, उनमें वो दोनों एक में कन्वर्ट नहीं हो सकते। तो इसका सिस्टम ये है करने का, ठीक है ना। और इसमें से आईलेट रूल के अकॉर्डिंग आप मान सकते हैं या आप किसी को फर्स्ट किसी को सेकंड मान सकते हैं, क्योंकि दोनों का इंटीग्रेशन जानते हैं, दोनों का हम डिफ्रेंशिएशन जानते हैं। तो आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए, बेल आइकन बटन दबाना मत भूलिए। Thank you.